हम हमारे डेली लाइफ में circular motion के बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे अगर हम कभी रोड पर चल रहे हों और किसी कार के अंदर बैठे हों और जब हमारी कार टर्न कर रही हो, मान लेते हैं लेफ़्ट की तरफ, तब हम राइट की तरफ थोड़े से स्लाइड हो जाते हैं और कार की दीवार से हल्का सा टकरा जाते हैं। या फिर हम बात करें किसी सर्कस में स्टंट करने वाले बाइसिकल सवार की, जो कि इस तरह से एक अरेंजमेंट, लकड़ी का अरेंजमेंट करके उसको सर्कुलर शेप देके ग्रेविटी की चिंता किए बगैर उसमें एक सर्कुलर राउंड काटता है। या हम अर्थ के अराउंड, सन के अराउंड अर्थ के मोशन की बात करें या अर्थ के अराउंड मून के मोशन की बात करें, ये सब किसी न किसी तरह की circular motions हैं। सो, इतने सारे एग्जाम्पल होने के बाद ये बिल्कुल रेलेवेंट हो जाता है कि हम circular motion को और डीपली और डिटेल से स्टडी करें। जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ पर मूव करता है एक कांस्टेंट स्पीड के साथ, तब हम कहते हैं कि ऑब्जेक्ट umiformcircularmotion में है। और umiformcircularmotion में मूव करते हुए ऑब्जेक्ट के पास एक एक्सीलरेशन होता है because of changing velocity. Velocity लगातार अपनी डायरेक्शन चेंज करती रहती है। मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा है और किसी पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में इस तरफ है और इसका एक्सेलरेशन सेंट्रल डायरेक्शन में होगा। umiformcircularmotion करते हुए ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन सेंट्रल डायरेक्शन में होता है। इसको हम अभी प्रूव करके देखेंगे। और जब ये थोड़ी देर बाद अलग पॉइंट पर पहुँच जाता है तो यहाँ पर इसकी वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में होगी और एक्सेलरेशन अभी भी सेंट्रल डायरेक्शन में होगा। लगातार वेलोसिटी अपनी डायरेक्शन बदल रही है क्योंकि ये टेंजेंशियल डायरेक्शन में है और इस वजह से एक्सेलरेशन है जिसकी डायरेक्शन सेंटर की डायरेक्शन में होती है। मान लेते हैं कि डेल्टा टी टाइम में ये ऑब्जेक्ट मूव करता हुआ इस पॉइंट से इस पॉइंट पर आ जाता है और यहाँ पर इसकी इनिशियल वेलोसिटी v रहती है और यहाँ फाइनल वेलोसिटी v डैश बन जाती है। और इस दौरान ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल करता है डेल्टा थीटा के इक्वल। कितना एंगल चलता है इसको हम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कह रहे हैं। और फिर हम ये देख रहे हैं कि ये कितना एक्सेलरेशन ट्रैवल करता है। तो इसके लिए हमें ये बात पता है कि acceleration rate of change of velocity है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। तो पहले हम ये देखते हैं कि वेलोसिटी में चेंज कितना आया, मतलब कि हम डेल्टा वी निकाल रहे हैं जो कि final velocity v dash minus vector v होगी। सो वेक्टर वी डैश में से वी माइनस करने के लिए हम इसको रीअरेंज करते हैं। ये करेंगे कि हम इस वाले वेक्टर वी डैश को यहाँ से शिफ्ट करते हुए थोड़ा इस तरफ ले आते हैं और इनिशियल वेक्टर को भी हम थोड़ा शिफ्ट करेंगे, इसको हम यहाँ से शिफ्ट करके यहाँ पर लाएँगे। दोनों को हमने टेल टू टेल जमा दिया है। तो अब ये जो वेक्टर होगा, दोनों को ज्वाइन करने वाला वेक्टर को जोड़ रहा है, ये वाला वेक्टर, ये दोनों के डिफरेंस को शो करेगा। आ, ये वाला वेक्टर फाइनल वेक्टर है और ये वाला इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर है। तो और अगर इसको हम डेल्टा we नाम दें तो वेक्टर एडिशन के ट्रायंगुलर लॉ से हम ये बात जानते हैं कि अगर दो वेक्टर्स ऑर्डर में एक ट्रायंगल की दो साइड को रिप्रेजेंट करें तो तीसरा जो अपोजिट ऑर्डर में वेक्टर आ रहा है, जो कि यहाँ पर we dash है, ये इन दोनों वेक्टर्स की सम होता है, that is V plus delta V, या यूँ कहें कि डेल्टा we जो है वो दोनों वेक्टर्स का डिफरेंस है। सो डेल्टा we की जो डायरेक्शन होगी that is V dash minus V, यही एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होगी, because average acceleration जो होता है वो होता है total change in velocity divided by जो टाइम इंटरवल था, जो कि हमने यहाँ पर डेल्टा टी माना है। सो ये एवरेज acceleration होगा और चेंज इन वेलोसिटी की जो डायरेक्शन है वही acceleration की डायरेक्शन होगी। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि डेल्टा we की जो डायरेक्शन है वो सेंटर की तरफ है, इसलिए हम कह सकते हैं कि acceleration की डायरेक्शन सेंट्रल डायरेक्शन होगी। सेंटर की तरफ एक acceleration होगा अगर मोशन यूनिफॉर्म है। अगर हम यहाँ पर इस ट्रायंगल की तरफ ध्यान दें, इस पॉइंट को हम पॉइंट ओ नाम दे देते हैं, इसको ए और इसको बी, तब ये जो ट्रायंगल ओ ए बी होगा, ये वाला ट्रायंगल, और अगर इस ट्रायंगल को हम नाम दे देते हैं ओ डैश ए डैश और बी डैश, तो triangle O A B O dash A dash और बी डैश के सिमिलर होगा, क्योंकि ये वाला एंगल अगर डेल्टा थीटा है और क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर इन दोनों रेडियस वेक्टर पर परपेंडिकुलर है, तो अगर रेडियस वेक्टर के बीच में डेल्टा थीटा एंगल है तो इन दोनों परपेंडिकुलर वेलोसिटी वेक्टर के बीच में भी डेल्टा थीटा एंगल ही होगा। सो दोनों का एक एंगल सेम है और दोनों की दो साइड्स के रेशियो सेम होंगे, क्योंकि यहाँ पर भी दोनों रेडियस है और दोनों रेडियस इक्वल होती है, यहाँ पर दोनों वेलोसिटी वेक्टर है, इनके मैग्नीट्यूड्स इक्वल है, क्योंकि यूनिफॉर्म वेलोसिटी है इसलिए दोनों की स्पीड सेम है, इसलिए इन दोनों वेलोसिटी वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड सेम है, इसलिए ये दोनों जो ट्रायंगल्स हैं, ये वाला छोटा ट्रायंगल और ये बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है। और हम ये जानते हैं कि सिमिलर ट्रायंगल्स की साइड के जो रेशियोज होते हैं वो इक्वल होते हैं, इसलिए यहाँ पर side A dash B dash का जो रेशियो होगा ए बी के साथ वो इक्वल होगा ओ डैश बी डैश और साइड इस ट्रायंगल के लिए ओ ए के। और यहाँ पर अगेन हमारे पास ए डैश बी डैश की वैल्यू है, A dash B dash delta V के इक्वल है और ए बी की वैल्यू डेल्टा आर होगी और ओ डैश बी डैश यहाँ पर वेक्टर we है जिसका मैग्नीट्यूड लिखेंगे हम वी, और ओ ए की वैल्यू are के इक्वल होगी। और फिर इसको वापस हम लिख सकते हैं delta V upon V equal to delta R upon R.
या यहाँ से डेल्टा वी की वैल्यू निकाली जा सकती है, जो कि होगी delta v equal to v into delta r upon r. इसका यूज़ करके हम एवरेज एक्सीलरेशन निकाल सकते हैं। इस डेल्टा वी का यूज़ करते हुए हम एवरेज एक्सीलरेशन की वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि एवरेज एक्सीलरेशन जो है वो होगा delta v divided by delta t. ये एवरेज एक्सीलरेशन की वैल्यू है। So acceleration equal to delta v divided by delta t और डेल्टा वी की वैल्यू हमने निकाली थी। डेल्टा वी की वैल्यू यहाँ पर v delta r upon r के इक्वल है, सो हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं v delta r upon r. ये डेल्टा वी की वैल्यू है divided by delta t. So ये एवरेज एक्सीलरेशन है और अगर हम इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन निकालना चाहें तो हमें यहाँ पर लिमिट लेनी होगी, limit delta t tends to zero, मतलब डेल्टा टी इंटरवल को हमें बहुत छोटा रखना होगा जिससे हमारे पास इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन की वैल्यू आएगी। सो, इसको हम लिख सकते हैं v delta r divided by delta t r और फिर यहाँ पर ये आर कांस्टेंट है और वी भी एक कांस्टेंट की तरह ट्रीट किया जा सकता है क्योंकि इसकी स्पीड कांस्टेंट रहेगी। सो we by are को हम बाहर लिख लेते हैं, अंदर बचेगा limit delta t tends to zero delta r divided by delta t. और यहाँ पर ये जो एक्सप्रेशन है ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का एक्सप्रेशन है क्योंकि चेंज इन लीनियर पोजीशन, ये जो डेल्टा आर है ये उसकी लीनियर डिस्प्लेसमेंट को दर्शा रहा है। यहाँ से यहाँ तक जो इसने डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल किया ये डेल्टा आर है। इसमें हम डेल्टा टी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास स्पीड आएगी that is v. So v divided by r multiplied with v. Delta r by delta t जो है इसकी इंस्टेंटेनियस स्पीड है किसी टाइम टी पर। सो, इसको सोल्व करने पे हमें मिलेगा v square upon r. So v square upon r जो है ये सेंटर की डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है उसकी वैल्यू है v square divided by r. इसको हम सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन कहते हैं। सो, ये बात क्लियर है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ पर मूव करता है और वो भी एक यूनिफॉर्म स्पीड से है तो उसमें जो एक्सेलरेशन होगा वो हमेशा सेंट्रल डायरेक्शन में होगा।